माधुरी दिख्सित ने असी के दसक में बोलिवुड में एंट्री की थी और आज उनकी गिंती टोप एक्टरस में होती है माधुरी दिख्सित ने एक के बाद कई हिट फिल्में देकर तो सबको चोकाया ही था लेकिन एक किसिंग सीन से भी होस उड़ा दिये थे ये किसीं सीन माधुरी दिख्सित ने 1988 में आई फिल्म दयावान में दिया था जिसमें हीरो विनोध खन्ना थे उस दोर में फिल्मों में किसीं सीन बिल्कुल भी आम नहीं थे और माधुरी ने विनोध खन्ना जैसे सीनियर एक्टर के संग ऐसे सीन से चोका दिया था माधुरी को बाद में इस पर पच्चतावा हुआ था एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था कास मैं तब कह देती कि नहीं ये सीन मुझे नहीं करना माधुरी के मुताबिक वे फिल्मी बैगराउंड से नहीं थी तो इसलिए नहीं जानती थी कि इस तरह के सीन को करने से इंकार कर सकती हैं माधुरी ने कहा था बाद में उन्होंने जब फिल्म देखी तो मन में उनके यही सवाल आया कि ये सीन उन्होंने क्यों किया था उसके बाद से माधुरी ने तैक कर लिया कि वो फिल्मों में किसिंग सीन नहीं करेंगी और तब से लेकर आज तक ऐसे सीन नहीं किये